हलो दोस्तो आज डॉक्टर अजीत सर्मा अयरुवेदिक ऐशी अवशद्यों बीमारी के बारे में हम बताएंगे आज दोस्तो आपको धियान से वीडियो को देखना है और बात किन परकार से हम बता रहे हैं दोस्तो किन-किन चीजों के बारे में आपको धियान से सुनना है तो दोस्तों अक्षर मुह में जो दाग, धब्बे, पीपल, जुलना, चेहरे पे छाउपन ये सब जो है कितनी से कितनी पुराना हो आप पहले तो डॉक्टर एर्वेदिक के शला नहीं लिये होंगे दोस्तों अजित सर्मा आज आप लोग को ऐशी तरकीब और ऐशी नोश्के के बारे में आज बताएंगे दोस्तों आप शुनकर हैरान हो जाएंगे और ये कहेंगे कि आपका दाग दब्बे जुलना चेहरे पे छाउपन चेहरे की चमक किस परकार से फिर हम वापस लेकर आएं तो दोस्तों हम यही कहेंगे कि आपने दाग दब्बे होने पर कितनी परकार की किरीम उज़ किये हैं शद आप जानते हैं लेकिन आज हम जिन चीजों के बारे में जिन अर्वेदिक नोश्के के बारे में हम बताएंगे आप हैरान हो जाएंगे और ये अवशदियो पाए जाने वाले पोधे हैं जिन पोधे के नाम पपिते के पत्ते से भरपूर मात्रे पे गुन फाए जाते हैं जैसे आपके मुह में जुलना दाग धब्बे यानि कि पहले पीपल सब निकले थें आपके पीपल सब खतम हो गए लेकिन उनके बाद जो दाग हो गए हैं उस जगे पे उस दाग को मिटाना चेहरे पे च्छाओंपन चेहरे का चमक वापस लेके आना आज हम इन सब इन सब चेहरे को पीपल दूर करने के लिए आज हम ऐसी नोश्खा बताएंगे तो हम लोग क्या करते हैं अक्षर और वेदिक डॉक्टर से सलहा लेते हैं कि आपको अगर किसी तरीके से जैसे अंग्रेजी हर क्रीम आप उज़ करके देखे हैं कितनी मात्रा में कौन सी क्रीम आपको हेल्प दिया निजाद दिया आप जानते हैं लेकिन हम इतनी बताएंगे कि आप ये अईरवेदिक नोश्खा है आप एक बार इन नोश्खे को ज़रूर ट्राइ करें कि कि ये अईरवेदिक नोश्खा है अव शदियों से ये गुणों में भरपूर मात्रे में पाए जाते हैं ये पपिते के पत्ते तो दोस्तों जब दाग धब्बे हो जाते हैं तो मुह यानि कि चेहरे देखने में बहुत खराप लगते हैं अपने आपको उदास समझते है दोस्तों ये है घरेलू नोश्का आप खुद से इसको बना शकते हैं नोश्के को आप कर सकते हैं आप खुद से चेहरे को चमक वापस लेके आ शकते हैं तो इसको क्या करना है ज्यादा चिंतीत रहनी की बात नहीं है ये घरेलू नोश्का है आप इसका परियोब कर सकते है हम जितनी परकार से जिन बातों को आपको बता रहे हैं धियान से पहले बात को सुनना है उनके बाद आपको इस्तमल करना है यह अशदियो गुन इतनी मात्रे में पाए जाते हैं इन पपिते के पत्ते से आप इन पपिते की पत्तियों से एक बार आप क्रीम छोड़के इनका परियोब करके देखें आपका हंड्रेट परतिसत चेहरे की दाग दब्बे जुलना चेहरे की चमक वापस लेके आना यह हंड्रेट परतिसत आपका पीपल से निजाद मिल सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम किन-किन मतलब इन में चीजों की इस्तिमाल करना पड़ेगा उन चीजों को हम बता रहे हैं सबसे पहले आपको बेशन लगेंगे एनकी बेशन अवशदियों से इनका फरियोग किया जाता है तो एक चमच बेशन ले लेना है उसके बाद आपको दही की जरूरत पड़ेंगे तो एक चमच दही ले लेना है दही लेने के बाद आपको शहद भी एक चमच ले लेना है अगर शहद आपके घर में नहीं है तो बजारों से एक डिबबे लेकर आशकते हैं शहद एक चमच उसके बाद आपको क्या करना है गुलाब जल आधा चमच ले लेना है कितनी परकार की हम चीजें बताएं उनको धियान से रखना है और उन उन चीजों को अच्छी तरीके से बनाना है आपको अपने चेहरे के दाग धब्बे से निजाद मिलना है तो हम किन-किन चीजों को बताएं बेशन एक चमच दही एक चमच शेहद एक चमच और गुलाब जल आधा चमच उनके बाद इन पपिते के जो पतिया है उनका चटनी बनाके ज्यादा तर पचाश गिराम आप इन चीजों पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें लेकिन ध्यान रहे आप सोचेंगे क्या कि हम इन चटनीों को अगर ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करेंगे चेहरे पर तो हमारे जल बाजी में खतम हो जाएंगे अपने अपने आपस में भूल मत करना दोस्तो जिस तरीके से आप क्रीम उज़ करते थे शेम उशी परकार से आपको चेहरे पे लगाना है दोस्तो जितने परकार से हम बताएं उतने परकार को दो टाइम एनि कि एक बार साम को और एक बार सुभा इनका परियोग करना है हम जिन जिन चीजों को बताएं धियान से आपको उन चीजों को आशानी तोर पे बाजारों से पाए जाने वाले अशदियों भरपूर मौतरे में और यह है पपिते के पत्ते जिनके चटनी बना के अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद दोस्तों अपके फेसों पे लगाना ह आप तीन से चार दिन तक इनका परियोग करें दोस्तों आपका यह जुलना चेहरे की छावपन दाग धब्बे से आप निजाद पा सकते हैं दोस्तों दोस्तों अगर हमारे वीडियो अच्छे लगे होंगे तो लाइक शेर करना ना बुले अगर हमारे चैनल पे नहीं हो त तो प्लीज सस्क्राइब और बेल आइकन का धंटी दबाए ताकि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेसर आप तक पहुंसते रहें जैहिन दोस्तों फिर अगले वीडियो में मिलते हैं